नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम बात कर रहे हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर जो जुड़ा है SSC GD 2025 को लेकर। हम सभी जानते हैं 27 अगस्त को ये नोटिफिकेशन आउट होना था, कहीं ना कहीं और किसी न किसी कारणवश नोटिफिकेशन नहीं आता है, जिससे बहुत सारे स्टूडेंट्स निराश भी हो जाते हैं। बट निराश नहीं होना है, SSC द्वारा नोटिफाइड करा गया है ये ज़रूर कि जो आपका भर्ती का नोटिफिकेशन है साल 2025 का, वो 5 सितंबर को आएगा। ठीक, तो जब तक नोटिफिकेशन आएगा हम संपूर्ण जानकारी को जान लेते हैं कि अगर हम SSC GD के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, इसमें सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो हमें क्या योग्यता होनी चाहिए हमारे पास, हमारी एज क्या होनी चाहिए, एग्जाम का पैटर्न क्या है। ये मुख्य उद्देश्य वीडियो को बनाने का ये है कि हर साल नए एस्पिरेंट्स जो हैं वो एग्ज़ाम लिखते हैं, राइट करते हैं, तो उन तक संपूर्ण जानकारी जानी चाहिए। तो आइए सब समझते हैं क्या Exam Pattern है, क्या पाठ्यक्रम है, क्या योग्यता रहने वाली है और रहती है, आयु क्या है और परीक्षा तिथि। सबसे पहले 5 सितंबर को नोटिफिकेशन आउट हो, तभी जाके हमें परीक्षा तिथि के बारे में भी पता चलेगा। अच्छा, जब अगर हम SSC GD के एग्जाम की बात करते हैं, जब हम फॉर्म को फिल करते हैं तो हमें वेरियस फोर्सेस देखने के लिए मिलती हैं, राइट। बहुत सारी रिक्रूटमेंट अलग-अलग फोर्सेस के अंदर होती है, जैसे कि अगर हम बात करें border security force BSF, central industrial security force CISF, CRPF central reserve police force, SSB Sashastra Seema Bal, ITBP Indo Tibetan border police, Assam rifle AR, इसी के साथ SSF और NCB भी। तो इन फोर्सेस के अंदर हम SSC GD का एग्जाम देकर जा सकते हैं। इसी के साथ समझ लेते हैं Exam Pattern जो है वो क्या रहता है। टोटल हमें 80 सवाल पेपर में देखने के लिए मिलते हैं। हर एक सवाल 2 नंबर का होता है और अगर आप गलत करते हैं तो नेगेटिव मार्किंग भी है 0.25 की। अब Syllabus की अगर हम बात करें कि मैम हमें क्या-क्या पढ़ना है, तो सेक्शन वाइज डिवाइडेड है ए बी सी डी, 4 सेक्शन है जिसमें आप लोगों की रीजनिंग आती है, मैथ्स आती है, आपकी जी ए जी एस है ना, जनरल साइंस आती है, इसी के साथ हिंदी या फिर इंग्लिश, आप दोनों में से चुन सकते हैं जो आपको बेहतर लगे वो सब्जेक्ट चुनकर आप तैयारी कर सकते हैं। हर एक सेक्शन जो है वो आप लोगों का 40 नंबर का होता है, क्योंकि 20 नंबर कंटेन कर रहा है और हर सवाल 2 नंबर का है, तो 20 इंटू टू फोर्टी हो गया और आपको केवल मिलता है 1 घंटा इस पेपर को करने के लिए, मात्र 60 मिनट। अच्छा, there will be negative marking of 0.25 mark for each wrong answer. अगर आप गलत करते हैं सवाल तो आपको नेगेटिव मार्किंग यहाँ देखने के लिए मिलेगी तो 0.25। तो पहले ही हमें समझ में आ गया है कि तैयारी बहुत अच्छे से करनी है। अब Qualification क्या-क्या होनी चाहिए, आपने या तो मैट्रिक पास करो, मैट्रिक पास करा तो ऑब्वियसली बात है टेंथ आप लोगों की पास है, तो दसवीं इसमें मैंडेटरी है। अगर आपने दसवीं नहीं कर रखी है तो you are not eligible to fill this form. इसी के साथ अगर हम बात करें पीईटी की, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में, देखिए इसमें दो चीज़ें हैं, मेल और फीमेल, दोनों को अलग-अलग अपना पीईटी क्वालिफाई करना है। अब इसमें आप लोगों को ये देखना है कि एक लद्दाख वाले रीजन्स के बच्चों के लिए, एक जो लद्दाख में नहीं है उन रीजन के बच्चों के लिए। देखिए अगर हम मेल की बात करें तो पाँच किलोमीटर उन्हें 24 मिनट के अंदर पुरुषों को कंप्लीट करना है। यही अगर हम बात करें आप सभी से, जो बच्चे, जो कैंडिडेट आपके लद्दाख से संबंध रखते हैं, लद्दाख रीजन से, उनके लिए रेस है 1.6 किलोमीटर की, जो उन्होंने 7 मिनट के अंदर करनी है। ऐसे ही महिलाओं के लिए भी वो 1.6 किलोमीटर की रेस 8.5 मिनट में कंप्लीट करेंगी और 800 मीटर 5 मिनट में लद्दाख वाली जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए क्राइटेरिया सेट किया गया है। अब ये समझ लेते हैं कि यहाँ पर आप लोगों की जो पीएसटी होता है, जिसके अंदर आपकी बॉडी की मेजरमेंट करी जाती है बेसिकली, वो फीमेल और मेल के लिए किस प्रकार डिफाइन किया गया है। यहाँ पे एससी, एसटी, ओबीसी और जनरल कैटेगरीज के जो कैंडिडेट्स हैं सबको डिफाइन करा गया। अगर हम समझे हाइट के बारे में सबसे पहले, तो मेल जो आप लोगों के जनरल में आ रहे हैं, ओबीसी में और एससी में आ रहे हैं, तो उनकी हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इससे अबव है तो और बढ़िया है, मिनिमम इतनी होनी चाहिए। यही हम बॉयज़ की बात करें एसटी वालों की, तो यहाँ पे 162.5 सेंटीमीटर उनकी मिनिमम हाइट होनी चाहिए। यही हम समझे चेस्ट को डिफाइन भी करा गया पुरुषों के लिए 80 टू 85 सेंटीमीटर जो जनरल, ओबीसी और एससी वाले हैं। इसी के साथ एसटी वाले मेल कैंडिडेट्स के लिए 76 से 80 सेंटीमीटर की चेस्ट मेजरमेंट है। यही फीमेल्स के लिए कोई भी, चाहे एससी चाहे एसटी, कोई भी जनरल फीमेल के लिए चेस्ट का मेजरमेंट नहीं है। यहाँ पर हमारे पास हाइट का मेजरमेंट है। अगर महिला और जो फीमेल कैंडिडेट है वो जनरल, ओबीसी, एससी से बिलोंग करती है तो उसकी हाइट 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए, इससे अबव है तो वेल एंड गुड है। और यही फीमेल जो एसटी से बिलोंग करती है, शेड्यूल ट्राइब से बात करते हैं, तो आपको 150 सेंटीमीटर हाइट जो है वो देखने के लिए मिलेगी। ठीक है, अब एज लिमिट की बात कर लेते हैं। 18 वर्ष से लेकर मिनिमम 18 है, 18 के आप हैं तो आप फिल कर सकते हैं, और मैक्सिमम 23 ईयर्स होनी चाहिए। अगर कोई एज रिलैक्सेशन मिलता भी है तो वो आप लोगों को स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि SSC द्वारा जीडी एग्जामिनेशन रिक्रूटमेंट के रूल्स के अंदर समझ में आएगा। ठीक, तो ये आप सभी के लिए क्या है, आ, कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है कि हाँ, अगर आप इस क्राइटेरिया के अंदर फिट एंड फाइन बैठ रहे हैं, रेस तो आप कर ही लेंगे, बाकी हाइट जो है वो एक मेजर इशू बन जाता है। अगर हाइट आपकी नहीं है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, उसके बाद ही आप तैयारी कीजिएगा। Exam Pattern मैंने आपको बता दिया, अब इंतज़ार है तो 5 सितंबर का, जब आपका नोटिफिकेशन आउट होगा। और मिलते हैं आप सभी से अन्य वीडियो में।